दोस्तों नमस्कार मेरा नाम है प्रफेसर आरकेशाकिर मैं प्रिंस इंस्ट्टूट आफ इन्नवर्ट टेक्नलोजी ग्रेट नोइडा इसमें पिछले 12 साल से कारी रत हूँ मुझे ऐसा लगा कि एक बहुती महत्पूर जानकारी आप लोगों को देनी चाहिए इसलिए मैंने एक वीडियो बना करके आप लोगों को दो से तीन वीडियो बना करके ये महत्पूर जानकारी देने की सोची इसलिए ये वीडियो बना है इसमें पॉलिटेनिक कैसे किया जाए पॉलिटेनिक का क्या महत हुआ पॉलिटेनिक करने के बाद कैसे जॉब मिलता है क्या इसकोप है यह महतबूर जानकारी हमने 2-3 वीडियो के माध्यम से आपको देने की कोशिस की है किरिप्या इसको देखे तो आपको लगा गा कि पॉलेटेनिक कितना महत्कूड है 10 अंध क्लास के बच्चों के लिए तो इसलिए मैंने वीडियो बनाया है और आज मैं आप लोह को बताने जा रहा हूं कि पॉलेटेनिक के बारे में कि पॉलिटेने क्या होता है। आप लोग देखेंगे। यह सज़िक परिश्व परिच्षा पॉलिटेने की बारे मिए बताने जा रहा हूं। यह पुत्रप्रदेश सरकार के अधिनी दिपार्टमेंट आता है, इसका ब्याफिक प्रशार उत्रप्रदेश शरकार भी कर रही है जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं इसके प्रिवेश परिच्छा का examination के लिए form निकला हुआ 2024 के लिए आप लोग देखेंगे कि इसकी जो है dates निकली हुई है form के पिछले गत बर्शों में जो politenic था उसमें direct admission मान थे लेकिन last year 13 July 2023 को शासन द्वारा एक notice दिया गया और कहा गया कोई भी direct प्रिवेश मान नहीं होगा और इस तरीके से इस बर्श से कोई भी बच्चा जो politenic प्रिवेश परिच्छा बगैर अगर admission लेता है यानि direct admission लेता है तो उसका admission मान नहीं होगा पूरे प्रदेश के अंदर ऐसा साशन का आदेश है इस संबन्द में चार चवड़ों में ये admission की प्रिक्रिया शंपन होगी आप लोग देख रहे हैं प्रथम चरण में प्रिवेश परिच्छा का फॉर्म भरा जाना है जो 8 जनवरी से लेकरके 29 फरवरी तक भरा जाएगा ये कारी चल रहा है ये online फॉर्म के माध्यम से आप लोग प्रिवेश परिच्छा का फॉर्म भर सकते हैं second चरण में जो बच्चे फॉर्म भरेंगे उनका entrance examination होगा वो 16 मार्च से लेकर के 22 मार्च की बीच में entrance exam होगा और जो बच्चे entrance exam देंगे उनका तुरती चरण में परिच्छा फल आएगा और ये परिच्छा फल का जो डेट है वो 8 अपरेल है आठ अपरेल को इनका परणाम आ जाएगा जो भी बच्चे entrance exam देंगे और लास्ट में ये चोथे चरण में counseling का प्रिच्छा शिरो होगी और इस counseling की प्रिच्छा के माद्यम से पूरे प्रदेश भर के बच्चों को admission मिलेगा ये कारी जो है 25 मई से लेकर के 15 अगस तक चलेगा करीब 2-3 मेने ये प्रव्यस का कारी चलेगा इसके बाद एक तरीका ये भी है यहाँ पर एक official website दिया है government की तरफ से www.gcupadmission.nic.in इसको आप open करेंगे internet के माद्यम से तो एक form खुल के आ जाएगा उसको आप fill कर लेंगे और आपका form भर जाएगा उसमें last में आपको payment करना होगा एक scanner है इसके माद्यम से भी आप scan करके इस form को खुल सकते हैं और आप चाहें तो Google से search करने के बाद में इस website में आप form भर सकते हैं उसमें general category OBC और EWS जो candidate होंगे उनके लिए इस आसन की तरफ से fees 300 रुपए रखी गई है SCST के लिए 200 रुपए रखी गई है इसके लिए हमारे संस्थान की तरफ से एक facility दी गई है वो facility हमने यहाँ पर एक URL गर्नेट किया है इसको आप लोग scan करके खुलेंगे तो भी एक Google form खुल जाएगा उसमें जो भी required documents आप लोग दे देंगे या यह जो scanner है इसके माद्यम से scan करेंगे तो भी Google form खुल जाएगा उसमें आप अपने document को upload कर देंगे तो हमारे संस्थान की तरफ से भी जो हमारे IT person है वो आपका form भर देंगे और technical education को बढ़ावा देने के लिए संस्थान की तरफ से 50% fee हमारा संस्थान भीर कर रहा है अगर हमारे के बच्चों के लिए 150 रुपए मात्र लेंगे 150 रुपए हमारे संस्तान भरेगा और SCST के बच्चे 200 की जब 100 रुपए देंगे 100 रुपए हमारे संस्तान की तरफ से उनका सुल्क भरा जागा तो इस तरीके से आप लोग यह इंट्रेंस एक्जाम का form भर सकते हैं आगे बा इसके लिए 35% minimum marks होने चाहिए बाकी जो बच्चे फार्मेडियेट या इंट्रमेडियेट या जीव बिग्ञान यह फार्मेडियान यह फार्मेडियेट का भी भर सकते हैं और लेटर इंट्री के थुरू भी इस पालिटर्मेडियेट में एड्मिशन ले सकते हैं तो इस तरीके से आप लोग लेखेंगे कि आपके लिए एक बहुत बेस्ट अपोस्चिनिटी है इसे करने के बाद आपको लगेगा बहुत आसानी से आपको जॉब मिलेगा और आप आपके जो गार्जेहन हैं उनको पता भी नहीं चलेगा और आपका पूरा की पूरा जीवन सफल हो जाएगा थैंक्यू बेरी मिच्छ